भारतीय बेरोजगार मोर्चा द्वारा आयोजित बेरोजगार जोड़ो यात्रा महल से संविधान चौक तक निकाली गई। इस यात्रा के दौरान विविध मांगे भी रखी गई। भारतीय बेरोजगार मोर्चा द्वारा बेरोजगार यात्रा निकाली गई क्योंकि स्वतंत्रता के बाद बेरोजगारी देश में तेजी से बढ़ रही है। देश में लगभग 40 करोड़ युवा बेरोजगार है। प्रतिदिन बेरोजगारी के कारण देश में 38 सुशिक्षित बेरोजगार आत्महत्या करने को मजबूर है। संवैधानिक संस्थाओं के निजीकरण करने की वजह से देश में बेरोजगारी बढ़ रही है।
अ, मेरा नाम मनीष भोंडेकर है और अ, मैं भारतीय बेरोजगार मोर्चा का अ, जिलाध्यक्ष और अ, मैम हमारी मांगे है कि सरकार ने जो दो करोड़ रोजगार अ, प्रतिवर्ष अ, रोजगार देने का आह्वान किया था वो रोजगार हम लोगों को प्रदान किया जाए और जो स्कॉलरशिप अ, सरकार के माध्यम से राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो उनकी नीतियों का जो हम लोग युवा भारतीय युवा अ, मतलब जो अ, युवा बेरोजगार है विद्यार्थी है वो लोग जो शिकार हो रहे हैं उनको स्कॉलरशिप प्रदान करे सरकार और उनको जो दो, दो करोड़ रोजगार देने का वादा किया था सरकार ने वो पूरा किया जाए उनके माध्यम से। और जो पचहत्तर सालों में अ, हम लोग आज़ाद तो हो गए लेकिन मैम आज लोग आज तक हम लोगों को मतलब अ, सरकार रोज़गार देने में स- सफल नहीं हुई है। और कांग्रेस बीजेपी ने इस देश का जो भंटाधार किया है अ, सारे सरकारी सेक्टर का निजीकरण किया है निजीकरण के माध्यम से जो अ, हमारे युवा बेरोजगारों का जो प्रतिनिधित्व खत्म किया जा रहा है वो बहुत बड़ा षड्यंत्र है और इस षड्यंत्र का शिकार हम लोग हो रहे हैं। और मैम एन की रिपोर्ट है कि हर हर दिन प्रतिदिन नहीं क्या बोलते मैम अ, जो अ, इस देश में अ, सुशिक्षित प- पढ़े लिखे युवा जो है वो आत्महत्या करने के लिए मजबूर कर- किया जा रहा है।
ये रैली छत्रपति शिवाजी महाराज जो महल गांधी गेट है वहाँ से लेकर संविधान चौक तक जाएगी। और रैली के माध्यम से हम आज की जो युवा पीढ़ी है उनमें एक जागरूकता लाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप देख रहे हैं कि बेरोज़गारी में जब से भारत में बीजेपी गवर्नमेंट आई है 2014 से लगातार जो बेरोज़गारी का जो दर है दिन प्रतिदिन बढ़ते जा रहा है। और इस देश की शासक हो या फिर मीडिया हो, वो जो इश्यूज़ होते हैं उसको दबा देते हैं और नॉन इश्यूज़ को इशू कर रही है, चाहे सरकार हो या हाँ बेरोज़गारों की जो बढ़ती समस्या है। आप अगर देखेंगे तो ये हम नहीं बल्कि गूगल पे सरकार के आंकड़े दिए हुए हैं कि एक दिन में साठ टैलेंटेड युवा सुसाइड कर रहे हैं, फिर भी सरकार इसके ऊपर कोई नज़र रखे हुए नहीं है। अभी हाल ही में देखिए, कल और परसों की बात, मैं खुद आज जस्ट अभी अकोला से आया, वहाँ पर हिंदू मुस्लिम के दंगल हुए, ज़बरदस्ती सारा गवर्नमेंट के प्रायोजित वो हो रहा है।
अभी आप और हम धर्म के नाम पर लड़ना नहीं चाहते, लेकिन हमारी जो मूलभूत समस्या है, ये सारा पढ़ा लिखा टैलेंटेड युवा वर्ग है, अगर इनको अवसर।
कई मांगों को लेकर यह यात्रा निकाली गई, जिसमें दसवीं, बारहवीं, स्नातक, परास्नातक बेरोजगारों को पाँच वर्ष के अंदर रोजगार उपलब्ध कराया जाए। जब तक बेरोजगारों को रोजगार नहीं मिलता तब तक केंद्र तथा राज्य के सरकार को 60-40 के अनुपात में बेरोजगारों को बेरोजगारी भत्ता दिया जाए। कक्षा दसवीं तथा बारहवीं पास बेरोजगारों को आठ हजार प्रति माह, स्नातक तथा पोस्ट ग्रेजुएट बेरोजगारों को जब तक सरकार रोजगार मुहैया नहीं करवाती तब तक दस हजार व ग्यारह हजार प्रति माह बेरोजगारी भत्ता दिया जाए। निजीकरण बंद किया जाए अथवा निजीकरण में आरक्षण का संवैधानिक प्रावधान किया जाए। अब तक केंद्र व राज्य सरकारों के द्वारा संविदा आधार पर हुई नियुक्ति को तत्काल स्थायी किया जाए। ऐसी कई मांगों को लेकर यह यात्रा निकाली गई। INBCN news के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।